Good day to all of you. मैं उम्मीद करता हूँ अभी तक आपको जो सिखाया गया है, आपको वह सभी याद होगा। इस क्लास में आप प्रैक्टिस के साथ साथ कुछ नया सीखेंगे, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि क्लास का पहला दिन आप कुछ नया सीखते हैं और उसके बाद आप उसका अभ्यास करते हैं। आपने अभी तक जो भी सीखा है वह इम्प्रेस का महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि भविष्य में आप इसे ऑफिस के कार्यों के लिए उपयोग में ला सकते हैं, जो कि आपकी बहुत ही मदद करेगा। आइए क्लास शुरू करने से पहले कुछ रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्लाइड शो के लिए कौन सी शॉर्टकट कमांड का उपयोग करेंगे? स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट कमांड F5 का उपयोग करते हैं। क्या आप बता सकते हैं अगर इम्प्रेस का व्यू चेंज हो गया है तो उसे नॉर्मल व्यू में बदलने के लिए क्या करेंगे? स्लाइड व्यू को नॉर्मल व्यू में करने के लिए व्यू पर क्लिक करें और नॉर्मल लिखे ऑप्शन को सेलेक्ट करें, जिससे आपकी फाइल नॉर्मल व्यू में हो जाएगी। क्या आप बता सकते हैं कि एडिट मेन्यू के फील्ड्स का उपयोग क्यों करते हैं? एडिट मेन्यू बार के फील्ड विकल्प से आप फील्ड विकल्प को एडिट कर सकते हैं, यानी कि फील्ड्स के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर इम्प्रेस की फाइल को ओपन करें। आइए अब जानते हैं कि आज की क्लास में क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप रिवीजन करेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि आपने पिछली क्लास में क्या सीखा था? आपने पिछली क्लास में फाइल और एडिट मेन्यू के बारे में बहुत कुछ सीख लिया है। अब आप चार स्लाइड को इंसर्ट करें और पहली स्लाइड में आप सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। दूसरी स्लाइड में फॉन्ट वर्क गैलरी के द्वारा अपने नाम को स्टाइल में लाकर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं फॉन्ट वर्क गैलरी का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक स्लाइड है, उसके अंदर पैराग्राफ लिखा है। इसके लिए आपको एक नया स्लाइड को इंसर्ट करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे तीन स्लाइड को इंसर्ट किया। सेकंड वाली स्लाइड को सिलेक्ट किया, फिर लेआउट ऑप्शन पे जाना है और इसे ब्लैंक कर देना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने स्लाइड को ब्लैंक कर दिया। अभी हमें इसके अंदर फॉन्ट वर्क की मदद से कोई नाम लिखना है। इसके लिए अपने पॉइंटर को ड्राइंग टूल बार के ड्राइंग टूल बार पे लाएंगे और ए लिखे ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, जो फॉन्ट वर्क का आइकन है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शंस आ जाएंगे जो फॉन्ट वर्क के हैं। किसी भी एक स्टाइल को आप सिलेक्ट कर लें जो आपको पसंद हो।
हमने इनमें एक स्टाइल को सिलेक्ट किया, फिर ओके के बटन पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं उसी स्टाइल में फॉन्ट वर्क लिखा हुआ आ गया। अब आप चाहते हैं कि इसे फॉन्ट वर्क की जगह अपना नाम लिखा हुआ है, इसके लिए आपको इस पर डबल क्लिक करना है। आप चाहें तो इसके साइज़ को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जो आपको ब्लू कलर के पॉइंट्स दिए हुए हैं, इससे आप इसके साइज़ को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। इस पर डबल क्लिक करें तो डबल क्लिक करेंगे तो फॉन्ट वर्क लिखा हुआ आएगा, वहाँ पे कर्सर लिखा हुआ आएगा। कीबोर्ड की मदद से बैकस्पेस की बटन से फॉन्ट वर्क को मिटा दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे जो भी नाम आप टाइप करना चाहते हैं वह नाम टाइप कर लें। हमने यहाँ पे Computer Shiksha को टाइप किया। आप चाहें तो अपना नाम या स्कूल का नाम कुछ भी टाइप कर सकते हैं आप। फिर बाहर क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं उसी स्टाइल में, उसी फॉर्मेट में Computer Shiksha लिखा हुआ आ गया। अगर आप इसके फॉर्मेटिंग को आप चेंज करना चाहते हैं तो इसको एक बार सेलेक्ट करें और यहाँ से इसे ड्रैग करके इसकी साइज को बढ़ा लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस ए लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करें तो यहाँ पे अलग अलग डिजाइन दिए हुए हैं, अलग अलग फॉर्मेट दिया हुआ है। जिस ऑप्शन को भी आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको जो फॉन्ट वर्क में जो आपने नाम लिखा था वो उसी स्टाइल में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे अलग अलग फॉर्मेट, अलग अलग डिजाइन दिया हुआ है। किसी भी एक डिजाइन को आप सेलेक्ट कर लें जो आपको पसंद हो। अगला ऑप्शन अलाइनमेंट का है, इसे आप कहाँ पे शिफ्ट करना चाहते हैं आप उसे मूव कर सकते हैं। यहाँ से आपने जो टेक्स्ट लिखा है, जो आपने लिखा है, जो लेटर्स हैं उसके बीच में आप जो उसके डिस्टेंस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अलग अलग ऑप्शन दिए हुए हैं, very tight, tight, loose, very loose. Very loose पे क्लिक करेंगे, जो फॉन्ट्स लिखे हुए हैं, जो लेटर्स लिखे हैं, वो उनके बीच में गैप आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप चाहें तो यहाँ से भी इसके कैरेक्टर के जो बीच में स्पेस है वो आप यहाँ से भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
तो इस प्रकार से आप फॉन्ट वर्क गैलरी की मदद से कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, नाम लिख सकते हैं और उसका उपयोग आप कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्लाइड के व्यू को कितने प्रकार से देख सकते हैं और उनके नाम क्या-क्या हैं? स्लाइड के व्यू को आप पाँच अलग-अलग प्रकार से देख सकते हैं: normal, outline, handout, slide sorter और नोट्स। अब आप स्लाइड के व्यू को चेंज करके दिखाएँ और फिर उन्हें नॉर्मल करके दिखाएँ। आइए वीडियो की मदद से अलग-अलग प्रकार में स्लाइड के व्यू को देखें। आप अलग-अलग व्यू में देखने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग-अलग यहाँ पे व्यू दिया हुआ है, normal, outline, notes, handout, slide sorter. जब आप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे तो सिर्फ ये आपको आउटलाइन दिखाई देगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो भी आपने टेक्स्ट लिखा है, लाइन लिखा है, सिर्फ आपको वही दिखाई देंगे। अगर आपने कोई भी शेप को इंसर्ट किया है, चित्र को इंसर्ट किया, चित्र दिखाई नहीं देंगे, जैसे कि आप वीडियो में देखते हैं। हमने सेकंड स्लाइड पे Computer Shiksha फॉन्ट वर्क की मदद से लिखा था, वो दिखाई नहीं दे रहा। सिर्फ जो पैराग्राफ टाइप किया था, सिर्फ पैराग्राफ यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। अगला ऑप्शन नोट का है। यहाँ पे जो आपने पैराग्राफ लिखा है वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे और इसके नीचे एक बॉक्स बनाएगा। अगर आप इससे रिलेटेड कोई नोट्स लिखना चाहते हैं, कमेंट्स लिखना चाहते हैं, तो आप इसके अंदर आप टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हर एक स्लाइड के आप सेलेक्ट करके उसके नोट्स आप लिख सकते हैं। अगला ऑप्शन हैंडआउट का है। जब आप हैंडआउट पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से दिखाई देंगे। इसके अंदर बॉक्सेस होंगे और इसके ऊपर हेडर और फुटर, डेट और नीचे फुटर और नंबर होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप हेडर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप हेडर टाइप कर सकते हैं। अगर डेट इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप डेट यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने हेडर पे Computer Shiksha और फुट यहाँ पे डेट में हमने यहाँ पे डेट टाइप किया, पेज नंबर पे हमने टू टाइप किया। इसी प्रकार से आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं। स्लाइड व्यू में देखने के लिए, बड़े स्क्रीन पे देखने के लिए F5 का उपयोग करते हैं। अगला ऑप्शन स्लाइड सॉर्टर का है। आपने जितने भी स्लाइड को इंसर्ट किया है आप उनको देख सकते हैं कि आपने कितने स्लाइड को इंसर्ट किया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे चार स्लाइड है तो आपको यहाँ पे चार स्लाइड दिखाई दे रहे होंगे।
अगर आप अपने स्लाइड को नॉर्मल व्यू में देखना चाहते हैं तो आपको नॉर्मल पे क्लिक करना होगा। ये आपका नॉर्मल ऑप्शन है, इसमें जब क्लिक करेंगे तो आप नॉर्मल व्यू में अपने स्लाइड को देख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप इनको अलग अलग व्यू में देख सकते हैं। अब आप सभी जो भी स्लाइड को इंसर्ट किया है और जिस पर भी कुछ पिक्चर ली है, उस पर कमेंट्स लिखें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें कि कमेंट्स को कैसे देते हैं। आइए वीडियो की मदद से कमेंट को हाइड और अनहाइड करना सीखते हैं। कमेंट को हाइड करने के लिए सबसे पहले कमेंट को हमें इंसर्ट करना होगा। हमने सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया, यहाँ पे हमने Computer Shiksha लिखा था, हम यहाँ पे एक कमेंट को इंसर्ट करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। कमेंट को इंसर्ट करने के लिए हमें इंसर्ट मेन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद कमेंट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। आप चाहें तो alt control plus alt C का भी उपयोग कर सकते हैं, जो इसकी शॉर्टकट कमांड होती है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, जो कमेंट बॉक्स है वो यहाँ पे आ जाएगा। वीडियो में आप देख सकते हैं ये कमेंट बॉक्स है यहाँ पे। अगर आप इसके अंदर कुछ टाइप करना चाहते हैं तो आप इसके अंदर टाइप कर सकते हैं। वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे इम्प्रेस क्लास सिक्स टाइप किया। आप इसके अंदर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, Computer Shiksha लिखना चाहते हैं तो Computer Shiksha टाइप कर सकते हैं। फिर हमने यहाँ पे स्लाइड नंबर टू टाइप किया, क्योंकि हम सेकंड स्लाइड पे काम कर रहे थे। अगर आप इस कमेंट को हाइड करना चाहते हैं, हाइड करने के लिए आपको व्यू मेन्यू पे क्लिक करना है। व्यू मेन्यू पे क्लिक करने के बाद आप कमेंट्स पे क्लिक कर देंगे तो जो आपने कमेंट्स लगाया था वो कमेंट्स हाइड हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इस प्रकार से आपका कमेंट ये हाइड हो गया है। अगर इसे आप वापस लाना चाहते हैं, फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, कमेंट्स पे क्लिक कर दें तो आप देख सकते हैं जो कमेंट्स है वो फिर से आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सी एस वन लिखा हुआ है, ये कमेंट है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो कमेंट बॉक्स ओपन हो जाएगा। क्योंकि हमें इसे हाइड करना है, इसीलिए हम व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे और कमेंट्स पे क्लिक कर देंगे, जिससे आपका कमेंट हाइड हो जाएगा।
तो इस प्रकार से आप कमेंट्स को हाइड कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि जो आपने पिक्चर इंसर्ट की है, उनको देखना हो या फिर एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पर जाना हो तो कौन से विकल्प का उपयोग करेंगे? जो भी पिक्चर आपने अपनी स्लाइड पर इंसर्ट किया है, उसको देखने के लिए आप नेविगेटर विकल्प का उपयोग करेंगे, क्योंकि नेविगेटर से आप अपने इम्प्रेस की स्लाइड पर एक जगह से दूसरे जगह पर जा सकते हैं और इसके चित्र को भी देख सकते हैं। अब आप सभी नेविगेटर विकल्प का उपयोग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से नेविगेटर ऑप्शन का उपयोग करना सीखते हैं। नेविगेटर ऑप्शन की मदद से आप एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे जा सकते हैं, उसे देख सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले व्यू मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर नेविगेटर ऑप्शन को आप सिलेक्ट करें। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे, एक बॉक्स आ जाएगा और आपने जितने स्लाइड को इंसर्ट किया है वो उन स्लाइड की लिस्ट आपको दिखाई देगी। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे चार स्लाइड को इंसर्ट किया है तो यहाँ पे चार स्लाइड दिखाई दे रहा है। और हमने सेकंड स्लाइड को सिलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सेकंड स्लाइड है वो हाईलाइट हो रहा है। अगर आपको नेक्स्ट स्लाइड पे जाना है तो इस बटन पे क्लिक करें तो आप नेक्स्ट स्लाइड पे मूव कर, कर जाएँगे। फिर प्रीवियस स्लाइड पे क्लिक करेंगे तो आप प्रीवियस स्लाइड पे आ जाएँगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो यहाँ से आप एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे जा सकते हैं। अगर आपको लास्ट स्लाइड पे जाना है तो इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप लास्ट स्लाइड पे आ जाएँगे। और सबसे पहले वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप फ़र्स्ट स्लाइड पे आ जाएँगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, ऑल शेप पे क्लिक करेंगे। आपने जिस स्लाइड के अंदर जितने शेप को इंसर्ट किया है वो शेप आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे फ़र्स्ट स्लाइड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं शेप वन शेप टू। हमने जो टाइटल लिखा हुआ था उसे और जो पैराग्राफ लिखा था दोनों को शेप की तरह काउंट कर रहा है, इसलिए यहाँ पे शेप वन और शेप टू दिखाई दे रहा है। स्लाइड टू पे हमने सिर्फ़ फॉन्ट वर्क गैलरी का उपयोग किया था तो इसीलिए यहाँ पे शेप वन। तो इस प्रकार से जितने आप स्लाइड पे आप काम करेंगे, जितनी इमेजेस होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप नेविगेटर की मदद से एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे जा सकते हैं। आप एक एक स्लाइड को देख सकते हैं, उसके इमेजेस को आप देख सकते हैं कि किस स्लाइड पे कितना इमेज इंसर्ट किया हुआ है। तो इस प्रकार से आप नेविगेटर विकल्प का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी जो कमेंट को हाइड किया था उसे वापस लेके आएँ और फिर उसमें Computer Shiksha को टाइप करें। अगर ऐसा करने में कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें।
आइए वीडियो की मदद से जो हमने कमेंट्स को हाइड किया था उसको वापस लाना सीखते हैं।
इसके लिए आपको सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे क्लिक करना है। जब आप व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो बॉक्स ओपन होगा और कमेंट को सिलेक्ट कर दें। जैसे आप कमेंट पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो सेकंड स्लाइड पे आपने कमेंट लगाया था, जहाँ पे आपने कमेंट लगाया था, वहाँ पे कमेंट फिर से शो होगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर वहाँ पे क्लिक करें, बॉक्स आ जाएगा। फिर इसके अंदर आप क्लिक करके कुछ भी इसके अंदर आप टाइप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कमेंट को शो कर सकते हैं। अब आप सभी मास्टर स्लाइड के सभी ऑप्शंस का उपयोग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं मास्टर स्लाइड का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएँ, वहाँ पे क्लिक कर दें। एक बॉक्स ओपन होगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर मास्टर पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे, master slide, note, notes master और मास्टर एलिमेंट। मास्टर स्लाइड जो पहला ऑप्शन है स्लाइड मास्टर, उस पर क्लिक कर दें। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मास्टर स्लाइड है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एक आपको स्लाइड दिखाई दे रहे होंगे, उसके अंदर कुछ कंटेंट्स लिखे हुए हैं। टाइटल बार में लिखा हुआ है, टाइटल में लिखा हुआ है और इसके कंटेंट्स में भी कुछ लिखा हुआ है। अगर आप इसके टाइटल को चेंज करेंगे, इसकी फॉर्मेटिंग को चेंज करेंगे, जो आपने अपने स्लाइड में टेक्स्ट लिखा है, जो भी टाइटल लिखा है, तो वहां पे ये फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने इसके टाइटल को सिलेक्ट किया। अभी हम इसके फॉन्ट के कल, अभी हम इसके फॉन्ट स्टाइल को बदल रहे हैं। आप चाहें इस पर कोई से भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इसके फॉन्ट के स्टाइल को बदला और इसके टेक्स्ट के कलर को भी चेंज किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसके टेक्स्ट के कलर को चेंज किया और इसे बोल्ड किया और इसके फॉन्ट स्टाइल को भी हमने बदला। अगर इसके कंटेंट्स को चेंज करना है, उसकी फॉर्मेटिंग को चेंज करना है, तो इसके लिए आप सबसे पहले उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसको सेलेक्ट किया और इसके कलर को चेंज कर दिया। इसे फिर से सेलेक्ट करें, इसे बोल्ड कर दें।
अगर आप अंडरलाइन करना चाहते हैं तो यू के ऑप्शन पे क्लिक कर दें, तो ये लाइन अंडरलाइन हो जाएगी। अगर आप बुलेट्स हटाना चाहते हैं तो फिर से बुलेट्स पे क्लिक कर दें, जो बुलेट्स पहले से था वो हट जाएगा। अगर फिर से अप्लाई करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करें और बुलेट्स पे क्लिक कर दें तो इस पे बुलेट्स अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। बाकी के जो कंटेंट्स हैं अगर उसके अंदर भी आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर लें। जिस तरीके की भी आप फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं आप उस तरीके की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे हमें इसे कलर को बदलना है, इसीलिए हम इस फॉन्ट कलर पे गए और हमने इसके कलर को चेंज कर दिया। अगर आप स्लाइड के बॉटम में कोई फुटर लगाना चाहते हैं या डेट इंसर्ट करना चाहते हैं, इसके लिए आप फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, मास्टर पे जाएं और मास्टर एलिमेंट पे क्लिक कर दें। यहाँ पे जो अनसेलेक्ट है डेट और फुटर उसे सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। डेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, जो भी आप डेट डालना चाहते हैं वो डेट यहाँ पे टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फुटर में आप इसे क्लिक करें, फुटर को मिटाएं और जो टेक्स्ट आप लिखना चाहते हैं वो टेक्स्ट यहाँ पे लिख दें। हमने यहाँ पे इम्प्रेस क्लास 6 टाइप किया, आप चाहें इसके अंदर कुछ भी टाइप कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने टाइटल में फॉर्मेटिंग किया, उसके कंटेंट्स में फॉर्मेटिंग किया। जब आप इसे क्लोज करेंगे तो आप देख सकते हैं पहली स्लाइड पे जो हमने पैराग्राफ लिखा था उसके अंदर जो हमने टाइटल दिया था इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन, तो आप देख सकते हैं ये उसी फॉर्मेटिंग में आ गया जो हमने टाइटल में चेंज किया था। और इसके बॉटम में आप देख सकते हैं जो डेट है वो डेट इंसर्ट हो गया है और फुटर में जो हमने टेक्स्ट लिखा था वो फुटर में यहाँ पे टेक्स्ट आ गया। वहाँ पे हमने कंटेंट्स में भी चेंज किया था, उसके फॉर्मेटिंग को चेंज किया था। इसके लिए आपको कंटेंट स्लाइड को सिलेक्ट करना होगा। तो आप देख सकते हैं हमने जैसे ही कंटेंट स्लाइड को सिलेक्ट किया, जो उसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो उसी फॉर्मेटिंग में आ गया जो हमने मास्टर स्लाइड के अंदर चेंजेस किए थे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हम यहाँ पे अलग-अलग कंटेंट स्लाइड को सिलेक्ट कर रहे हैं और इसके अंदर वही फॉर्मेटिंग अप्लाई हो रहा है जो हमने मास्टर स्लाइड के अंदर चेंजेस किए थे। फिर से टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट कर लें। तो इस प्रकार से आप मास्टर स्लाइड का उपयोग कर सकते हैं। अब साइड बार को हाइड करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो की मदद से हाइड करके दिखाएं। आइए वीडियो की मदद से साइड बार को हाइड और अनहाइड करना सीखते हैं। साइड बार को हाइड करने के लिए इसे आप दो तरीके से हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। पहला तरीका, व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आ जाएगा।
फिर साइड बार ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, जो आपका साइड बार है वो यहाँ से हाइड हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। राइट साइड में जो साइड बार था, जो लेआउट का ऑप्शन था, वो हाइड हो चुका है। इसको वापस लाने के लिए फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, साइड बार ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। जैसे हमने साइड बार ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये साइड बार भी यहाँ फिर से वापस आ गया। दूसरे तरीके से आपको हाइड करने के लिए यहाँ पे बटन देख सकते हैं, इस बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो साइड बार है वो हाइड हो चुका है। फिर से इस पर क्लिक करेंगे तो साइड बार फिर से वापस आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप साइड बार को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। अब आप टूल बार की मदद से drawing bar, line and filling और स्टैंडर्ड टूल बार को हाइड करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं टूल बार को हाइड कैसे करते हैं। Line and filling tool bar को हटाना है, ड्राइंग टूल बार को हटाना है और स्टैंडर्ड टूल बार को हटाने के लिए आपको व्यू मेन्यू पे क्लिक करना है। फिर टूल बार के ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं drawing tool bar, line and filling tool bar और स्टैंडर्ड टूल बार सेलेक्ट है। आप इन्हें यहाँ से अनसेलेक्ट कर दें। हमने ड्राइंग टूल बार को अनसेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं जो ड्राइंग है वो अनसेलेक्ट हो गया है, जो ड्राइंग है वो यहाँ से हाइड हो गया है। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, टूल बार ऑप्शन पे जाएं, लाइन एंड फीलिंग विकल्प को सिलेक्ट करें, उसे क्लिक करके क्लिक कर दे तो आप देखेंगे जो लाइन एंड फीलिंग के ऑप्शंस हैं, जो टूल बार था वो वहां से हाइड हो चुका है। इसी प्रकार से स्टैंडर्ड टूल बार को हटाने के लिए, हाइड करने के लिए आपको फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करना है, टूल बार ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और स्टैंडर्ड विकल्प को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही स्टैंडर्ड विकल्प को आप सिलेक्ट करेंगे, जो स्टैंडर्ड टूल बार है वो यहाँ से हाइड हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप इन टूल्स को व्यू मेन्यू के द्वारा इनको हाइड कर सकते हैं।
अब आप सभी drawing bar, line and filling और स्टैंडर्ड टूल बार को शो करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से जो हमने टूल बार को हाइड किया था उनको वापस लाना सीखते हैं।
उन सभी टूल बार को वापस लाने के लिए आपको व्यू मेन्यू पे क्लिक करना होगा। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएँ, वहाँ पे क्लिक कर दें, फिर अपने पॉइंटर को टूल बार ऑप्शन पे लेके आएँ। हमें ड्राइंग को इंसर्ट करना है, ड्राइंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। आप देखेंगे स्लाइड के नीचे जो ड्राइंग बार है वो यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को टूल बार ऑप्शन पे लेके आए, लाइन एंड फीलिंग ऑप्शन पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑप्शन अभी हाइड है। जब इसको आप मूव करेंगे इस, तो आप यहाँ पे देखेंगे जो लाइन एंड फीलिंग का ऑप्शन है वो यहाँ से वो यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर अगला ऑप्शन स्टैंडर्ड टूल बार का है, इसको वापस लाने के लिए फिर से आप व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, टूल बार ऑप्शन को सेलेक्ट करें और स्टैंडर्ड ऑप्शन को सेलेक्ट कर दें। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे अभी ये शो नहीं हो रहा। इसको आप यहाँ पर आके इसे थोड़ा सा मूव करें। जैसे इसे मूव करेंगे जो दोनों ऑप्शन है स्टैंडर्ड टूल बार और लाइन एंड फीलिंग, दोनों ऑप्शन शो होने लगेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो आप इस प्रकार से इन टूल बार को आप शो कर सकते हैं। अब आप सभी ड्राइंग टूल बार की मदद से दो ड्राइंग बनाएँ और फिर ग्लू पॉइंट्स का उपयोग करके उन्हें ज्वाइन करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से ग्लू पॉइंट्स की मदद से दो पिक्चर को ऐड करना सीखें। इसके लिए सबसे पहले स्लाइड को एक सेलेक्ट कर लें, उसे ब्लैंक कर दें जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। किसी भी शेप को आप ड्रॉ कर लें। हमने यहाँ पे रेक्टेंगल को ड्रॉ किया, हमने एक बॉक्स ड्रॉ किया और दूसरे में हमने एक स्माइली को यहाँ पे ड्रैग कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम ग्लू पॉइंट्स की मदद से दोनों इमेज को कनेक्ट करेंगे। इसके लिए सबसे पहले ग्लू पॉइंट्स को इंसर्ट करना होगा। हम इस इमेज के बीच में एक पॉइंट्स को इंसर्ट करेंगे। उसके लिए एडिट मेन्यू पे जाएँगे, ग्लू पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इंसर्ट ग्लू पॉइंट पे क्लिक करेंगे।
जहाँ पे भी पॉइंट को आप इंसर्ट करना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे क्लिक किया, फिर अगले स्लाइड पे हम गए, अगले इमेज पे गए, सॉरी, फिर हम अगले इमेज को सिलेक्ट करेंगे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ग्लू पॉइंट्स पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे भी पॉइंट को ऐड करना है वहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। अब इस दोनों पॉइंट को हमें कनेक्ट करना है, इसके लिए कनेक्टर का उपयोग करेंगे। इस पॉइंट से यहाँ पे ड्रैग करेंगे इस पॉइंट तक जहाँ पे हमने ग्लू पॉइंट को इंसर्ट किया था दूसरे इमेज के अंदर। तो आप देख सकते हैं ये दोनों पॉइंट कनेक्ट हो चुके हैं। तो ये दोनों इमेज आपस में कनेक्ट हो गए। तो इस प्रकार से आप ग्लू पॉइंट्स की मदद से किसी भी पॉइंट तक, किसी भी पॉइंट को आप ऐड कर सकते हैं, एक इमेज से दूसरे इमेज को आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ग्लू पॉइंट का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप लाइन टूल की मदद से ड्राइंग बनाकर दिखाएँ जिसमें पॉइंट ऑप्शन का उपयोग किया हो। अगर पॉइंट ऑप्शन का उपयोग करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें कि इसका उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो की मदद से, लाइन टूल की मदद से, सिर्फ लाइन की मदद से हम ड्राइंग बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक नया स्लाइड को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। हमने नया स्लाइड लिया। यहाँ पे ड्राइंग बार में लाइन, लाइन टूल को हम सिलेक्ट करेंगे और एक लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब सिर्फ इसी लाइन की मदद से हम इसको एक अलग शेप में बनाएंगे। इसके लिए आपको पॉइंट्स का यूज करना है। पॉइंट ऐड करने के लिए आपको एडिट मेन्यू पे जाना है, पॉइंट विकल्प को आप सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट पॉइंट पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जहाँ पे क्लिक करेंगे वहाँ पे एक पॉइंट आ जाएगा। फिर यहाँ पे क्लिक करें, एक और पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। अब आप इस पॉइंट को मूव कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जिस डायरेक्शन में भी आपको मूव करना है वहां से आप मूव कर सकते हैं। हमने एलिमेंट, एलिमिनेट पॉइंट्स को सिलेक्ट किया और इसको यहाँ से ड्रैग कर दिया। फिर इस पॉइंट से लेकर हमने इसको सेलेक्ट किया लास्ट वाले पॉइंट से, और पहले वाले पॉइंट से हमने इसे कनेक्ट कर दिया। तो आप देख सकते हैं सिर्फ हमने एक लाइन ड्रॉ किया था और एक लाइन की मदद से हमने एक इसे ट्रायंगल की शेप में बना दिया। तो इस प्रकार से आप लाइन की मदद से, लाइन और पॉइंट की मदद से आप इसको किसी भी शेप में ड्रॉ कर सकते हैं, उसे बना सकते हैं।
आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने इम्प्रेस की फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने एडिट और व्यू मेन्यू बार के ऑप्शंस का रिवीजन किया। यह ऑप्शंस थे glue points, points, comments, master slide इत्यादि।